Hi everyone, good morning. कैसे हैं आप लोग? होप सारे फ्रेंड्स आप लोग अच्छे होंगे। और सुबह के पाँच बजे मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ और उठती हूँ मैं साढ़े चार बजे और ये पाँच बजे का टाइम था। रोटी वगैरह मैं बना ली थी, सब्जी अभी बन रही थी। और यहाँ पे इनके ब्रेकफास्ट के लिए नहीं, ये चना मूंग दाल और इसमें मैं थोड़ा सा प्याज कट करी हूँ। और मतलब अभी करेंगे नहीं, ये लेके ही जाएंगे ब्रेकफास्ट। और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ। और यहाँ पे आप लंच बॉक्स देख सकते हैं, चार पांच मैंने रखा है क्योंकि इस सब में मुझे एक में सब्जी रखनी है, रोटी रखनी है। तो इसमें थोड़ा सा मैं अभी नींबू डाल दे रही हूँ। और सुबह उठने के बाद मैं ये वीडियो ना कभी शूट नहीं करती हूँ। मैंने सोचा कि चलो आज सुबह सुबह मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पे एप्पल और मूली वगैरह कट की हूँ, खीरा मिला नहीं था। और मैं रात को बादाम भिगोना भी भूल गई थी, तो बादाम नहीं तो बादाम भी इसमें रहता है। तो यहाँ पे देखिए लंच बॉक्स में मैंने इसको निकाल दूँगी और थोड़ा सा मैं खुद के लिए बचा के रख देती हूँ। और स्पर्श के लिए, स्पर्श नहीं खाता है, स्पर्श सिर्फ चने खाता है, मूंग बिल्कुल नहीं खाता है। और मैं थोड़ा, मैं भी ज़्यादा नहीं खाती हूँ, थोड़ा सा ही खाती हूँ। तो बस ये सब रखने के बाद उसके बाद मैं रोटी भी बना ली हूँ, सब्जी भी बना ली हूँ। सब्जी मैं बनाई हूँ अभी भिंडी की सब्जी। और अभी मैं पानी भी गुनगुना कर ली हूँ क्योंकि अभी थोड़ी थोड़ी सर्दियाँ स्टार्ट हो गई ना, तो इनको अब गुनगुना पानी ही देती हूँ। उसमें थोड़ा सा ठंडा पानी मिक्स कर दी ताकि, क्योंकि ज़्यादा गर्म हो गया था। और फिर मैं अभी सब्ज़ी भी निकाल ले रही हूँ। और ये हमारा ब्रेकफास्ट, हम तो ब्रेकफास्ट देर से करते हैं, नौ बजे के आसपास करते हैं, बट इनको ऑफिस जाना है तो मैं इनको दे दे रही हूँ। ये इनका लंच का है, सब्जी और रोटी है।
Good morning. देखिए अभी रात है, ये जा चुके हैं, उधर अंधेरा है, दिखाई नहीं देगा इस टाइम पे। देखिए अभी तारे दिख रहे हैं आकाश में, दिख रहे हैं अभी तारे दिख रहे हैं। बहुत सारे लोग इस टाइम पे ऑफिस जा रहे हैं। यहाँ चांद भी दिख रहा है, अभी ऑफिस से जा चुके हैं। और अभी मैं करूँगी वॉक। स्पर्श सोया हुआ है, धीरे धीरे बोल रही हूँ क्योंकि मैं अपना एक्सरसाइज और वॉक करूँगी, उसके बाद फिर थोड़ा सा मैं रेस्ट करती हूँ। सबसे पहले मैं लूँगी गर्म पानी। ये रूटीन आपके साथ बहुत कम share करती हूँ क्योंकि इस टाइम पे बिल्कुल मूड नहीं करता है कि मैं अपना रूटीन, हाँ मतलब कैमरा उठाने का बिल्कुल इच्छा नहीं होती है। शॉल और रखी हूँ because अभी लग रही है ठंडी, चलिए वॉक कर लेती हूँ। पहले तो पी लेती हूँ गर्म पानी में। स्पर्श सोया हुआ है, डर लगता है उसके चक्कर में ना कि वो उठ ना जाए, इसलिए मैं इस टाइम पे ब्लॉगिंग नहीं करती हूँ। गर्म पानी की थी, इनको मैं दे दी, थोड़ा सा और रह गया है। इधर इस टाइम पे किचन मेरा बहुत मेशी रहता है, ये देख रहे हैं इधर। ओ my God, बनाना तो इनको दी ही नहीं मैं खाने के लिए। किचन की लाइट ऑफ एंड स्पर्श को दिखा देती हूँ आप लोगों को। और ये काफ़ी देर बाद का क्लिप है, मतलब नौ साढ़े नौ के आसपास का क्लिप है ये। और अभी मैं प्लांट्स में पानी डाल रही हूँ। बाकी सुबह का बहुत सारा काम मेरा हो चुका है, उसके बाद मैंने ब्लॉगिंग नहीं किया था। यहाँ पे डस्टबिन वगैरह भी मैं वॉश करके रख दी हूँ, क्योंकि मैं एक दिन गैप करके ना डस्टबिन वॉश कर दिया करती हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत ना गंदा तो कितना भी मैं पॉलीथीन उसमें लगा के रखती हूँ, बट थोड़ा बहुत गंदा चला जाता है। और स्पर्श अभी देख रहा था इधर उधर ना, गाड़ियाँ आ रही थी जा रही थी, और इधर एक शॉप खुला है उसमें बार बार देखता है, उसी को देखता है, बन रहा है अभी उसमें ना कुछ पेंट वेंट हो रहा है तो उसको देखता रहता है। और मेरे प्लांट्स ना एक दो ऐसा लग रहा था कि सूख रहा है, बारिश हुई थी दो तीन दिन पहले तो ठीक था, अभी मैं उस चक्कर में ना पानी नहीं डाली थी क्योंकि इसकी मिट्टी बहुत गीली थी, तो अभी मैं ना अब अब डाल रही हूँ। तो ये वाला रबर प्लांट देखिए, ये ग्रो होने लगा अभी, मतलब इसका ग्रोथ अच्छा हो जाए ना तभी अच्छा दिखेगा। स्पर्श आ जाओ। अभी हो रहा है दोपहर का टाइम, लंच मैं अभी नहीं कर रही हूँ, लेकिन <laughs> थोड़ी देर बाद करूँगी, आधे घंटे बाद। उससे पहले मैं ये अपना मशीन निकाली हूँ, सिलाई मशीन। और ओ my God ये कैसे गिर गया, ये अभी आया मेरे पास ना, अभी ममाअर्थ का पार्सल आया, तो ये रिसीव हो गया है। मैं इसका वीडियो ना आज ही बनाऊंगी। वैसे मैं ये पहले भी यूज़ की हूँ, इतना ज़्यादा अच्छा ना ये फेस वॉश है ना कि पूछो नहीं। मतलब फेस वॉश और इसका जो फेस पैक है, फेस पैक मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया, बट फेस वॉश ना मैं इसका <laughs> मतलब बेसब्री से मैं सोच रही थी ना कि इसको मतलब मैं ऑनलाइन मंगा लूँ, लेकिन ये मेरे पास आ गया ममाअर्थ की तरफ से। तो ये मैं एकदम मतलब मेरा फेवरेट है। मैं पहले भी आप लोग ये फेस वॉश अगर आप लोग की ऑयली स्किन है मतलब ये बहुत ज़्यादा अच्छा है ये ना उपटन फेस वॉश, ममाअर्थ का उपटन रेंज बहुत अच्छा है। अगर आप लोग को यूज़ करना हो ना तो आप लोग यूज़ करना उपटन। कहाँ जा रहे हो? आ जाओ मामा पास। और मैं अभी जा रही हूँ, थोड़ी सी स्पर्श के पैंट्स वगैरह में ना सिलाई लगानी थी, और एक मैं कल एक जैगिंग लेके आई थी, एक मिनट दिखाती हूँ आप लोग को ना वो जैगिंग। हाँ ये देखिए, ये वाली ना ब्लू कलर की ना मैं विंटर वाली जैगिंग लेके आई। मतलब बहुत ज़्यादा विंटर में हम इसको नहीं, मैं नहीं पहन सकती। मतलब अभी जो थोड़ी थोड़ी ठंडी पड़ती है ना नवंबर में, आ, मैं आराम से इसको पहन लूँगी। देखो कितना खूबसूरत, एकदम सॉफ्ट है, प्रिंट भी बहुत अच्छा है, और मुझे कुर्तियों के साथ जैगिंग पहनना बहुत पसंद है। सो ये पूरा स्ट्रेचेबल दिया हुआ है। पहले मेरे को लगा था ना कि ये साइज़ मेरे में नहीं आएगा, लोकल मार्केट से लेके आई हूँ, ऐसा नहीं ऑनलाइन मैंने नहीं मंगाया है। बहुत अच्छा है, मैं पहनूंगी ना तो आप लोग देखना। कुछ इसकी चीज़ें स्टिचिंग करनी है तो वो सब मैं अभी जा रही हूँ करने। और ये रही मेरी सिलाई मशीन, निकाल देती हूँ मैं। चलो मम्मा पास चलो, देखिए ऐसे कैसे जंप कर रहा है। उठो चलो चलो मम्मा पास। इधर अकेले अकेले खेलता है, आज नहलाई नहीं हूँ, थोड़ा सा छींक रहा था सुबह सुबह। चलो उठो, उस रूम में चलो, उठो, क्या कर रहे हो, उठो। चलो मम्मा सिलाई करने जा रही है, आप देखोगे ना सिलाई, सिलाई देखोगे ना, चलो उठो उठो उठो। तो फ्रेंड्स फाइनली मेरे ससुराल जाने की जो पैकिंग है वो शुरू हो गई है। अब ऐसा मतलब डिसाइड हो गया है कि हाँ मुझे जाना है, और स्पर्श लग गया अपनी पैकिंग करने के लिए। वो देखिए बैग, उस बैग का कोई काम नहीं, वो बैग हमें ले भी नहीं जाना है। वो पता है मेरे भी कुर्ती, अपने भी कपड़े सब उसमें पैक करके, यहाँ तक कि जो डेली मैं सुबह सुबह जो स्टॉल ओढ़ती हूँ ना, ठंड लगती है तो वो भी उस बैग में उसको भी रख दिया है। दिखाती हूँ क्या क्या इसने रखा है, पैकिंग कर लिया। देखिए ये मेरा स्टॉल, ये डेली सुबह मैं ओढ़ती हूँ, ये कुर्ती जो मुझे ले भी नहीं जाना है। और अब देखिए गुस्सा गुस्सा हो रहा है, मैं निकाल रही हूँ तो हाँ क्या। तो अभी मैं बैग में थोड़े बहुत सामान रखी हूँ। उससे पहले मुझे ये जो देखिए मैं रिंग ना करवा चौथ में मंगाई थी पहनने के लिए, दो रिंग मंगाई थी, दोनों में से मैं कोई भी करवा चौथ के दिन नहीं पहनी थी। इतना ज़्यादा मुझे अफसोस हो रहा था ना कि मैं क्या बताऊँ। वो दोनों न्यू ही रखी हुई। और मैं ये ज्वेलरी वाला रखने वाला जो मैं मंगाई थी ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, इसमें से मैं एक दो पाउचेज़ ना रख ले रही हूँ जिसमें मैं अपनी ज्वेलरी लेके जाऊँगी जो मुझे पहनना रहेगा दिवाली पे और छठ पूजा है। मतलब दो तीन ऐसे कलेक्शन ले ले रही हूँ मैं, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे ना पहले जो मुझे यहाँ छोड़ के जाने हैं उसको मैं देख ले रही हूँ, तो यहीं सब सेलेक्ट कर रही थी। और उसके बाद हम शाम का मैंने क्लिप बनाया था, थोड़ा बहुत पैकिंग करी। उसके बाद मैं कल सोची कि कल पैकिंग करूँगी। अभी हम आ गए थे बाहर, मुझे ए टी एम जाना था तो ए टी एम आई थी। और उसके बाद फिर मैं जाऊँगी अभी ब्लाउज़ लेने के लिए और बाहर थोड़ा सा वॉक करने के लिए भी आ गए थे। तो अभी आ, हम लोग जा रहे हैं वॉक करने के लिए और अंधेरा तो हो ही चुका है। मैं सोची कि चलो ये थोड़ा सा जल्दी आ गए थे ऑफिस से, तो चलो ये काम भी हो जाए, वॉक भी हो जाएगा और सामान जो लेके आना था वो भी लेके आ जाऊँगी। एंड घर आने के बाद अभी मैं किचन में आ गई हूँ खाना बनाने के लिए। तो स्पर्श बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि अभी तक पैकिंग हम नहीं कर रहे थे और मुझे जब देखा ना कि सामान रखते हुए निकालते हुए, तो उसको अब मालूम चल गया है कि अब मुझे जाना है दादाजी के पास। तो बस मैं भी बोली मैं भी बोली कि स्पर्श हम चलेंगे ना, हम और आप दादाजी के पास चलेंगे। तो यहाँ पे मैं सिंगाड़ा की सब्ज़ी बना रही हूँ। प्याज वगैरह सब कुछ मैंने डाल दिया है प्रेशर कुकर में, लहसुन प्याज, और यहाँ पे सिंगाड़ा को भी मैंने बॉईल कर लिया था। उसके बाद मैं उसके छिलके निकाल दे रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मैंने कल जो सारे डब्बे वॉश किए थे ना, इस पर क्या था कि मैं कुछ डब्बों पर लिख देती हूँ नाम, जैसे जीरा पाउडर है, धनिया पाउडर है, तो ये सारा हट गया था, थोड़ा बहुत रह गया था, तो फिर मैं उसको ही कंप्लीट कर रही थी। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, ये रहते हैं किचन में और ये खाना बनाते हैं तो इनको मालूम नहीं चल पाता है मसालों के बारे में। वैसे ऐसा नहीं है, ये खाना वाना सब कुछ बना लेते हैं, लेकिन मसालों में ना पहचान हो जाती है अगर लिखा हुआ रहता है तो। मतलब कुछ भी बनाना है तो झट से निकाल लेंगे। मतलब खाना में ना पता है ये नॉर्मल मतलब खाना दाल चावल रोटी सब्जी ये सारी चीज़ें बना लेते हैं, बाकी कोई रेसिपी वगैरह नहीं ट्राई करते हैं। कभी बोलते हैं मेरे से नहीं बनेगा, चलो उतना बना लेते हैं ना बहुत।
मैं भून रही हूँ मसाला, और ये बस प्याज वाला ही मसाला है, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और काली मिर्च पाउडर, यही सब है, हल्दी और थोड़ा सा मैंने डाला है सब्जी मसाला। तो ये अच्छे से भून चुका है। और उसके बाद यहाँ देखिए मैंने सिंगाड़ा को बॉईल करके और इसके छिलके निकाल के एक बार मैंने इसको धो दिया है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। देखिए कितना क्लीन दिख रहा है ना। और इसको या तो हम सीधे भी डाल सकते हैं या फिर मैं इसको ना दो टुकड़ों में कर लूँगी अभी। तो थोड़ा थोड़ा ही करना है। मैं ऐसे भी डालूँगी ना तो ये टूट जाएगा, कई बार होता है टूट जाता है, तो ऐसे कोई कोई को ना ऐसे ऐसे बस कर दे रही हूँ, बाद में ये टूट जाएगा खुद से। देखिए तो ये मसाला भी भुन गया है। मैं डाल दे रही हूँ ये सिंगाड़ा, बस इसको मिक्स करके, और पानी नहीं डालूंगी इसमें ना, मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर देती हूँ और बंद कर देती हूँ प्रेशर कुकर। बस सिंगाड़ा की सब्ज़ी तैयार हो जाएगी।
उसके बाद मेरा बस खाना बन ही रहा था और यहाँ पे मैं सैलड कट कर ली हूँ, एप्पल है, मूली है और नींबू डाल दी हूँ। जो चीज़ें थी वही सब मैं ना इनको, वो देखिए यहाँ सब्जी भी तैयार हो गई है, तो मैं बस इनको खाना निकाल के और दे दूँगी। सबसे पहले तो स्पर्श को भूख लगी थी, वो मांग रहा था मम्मा खाना दो, तो बस मैं उसको निकाल दे रही हूँ पहले। और स्पर्श अभी खा रहा था खाना, मेरा भी डिनर हो चुका है। और वो सब्जी ना पूरा सब्जी नहीं लेता है, दो दो करके ना इनके प्लेट से निकालता है, वैसे ही वो खाता है। तो हम सोचते हैं कि चलो जैसे उसका मन हो रहा है ना खुद से बस वो खाए, और खुद से भी खा लेता है। जब हमें मर्जी होता है तो हम भी खिला देते हैं। यहाँ पे मैं अपनी मेडिसिन ले रही हूँ रात के टाइम। और उसके बाद यहाँ पे जो ये फ्रिज है ना, फ्रिज के ऊपर का जो क्लॉथ था उसको मैंने सुबह सुबह वॉश किया था, तो वो भी सूख चुका है, तो मैं इसके ऊपर डाल दे रही हूँ। तो फिर इसके ऊपर डस्ट आ जाता है, तो एक अलग ही टेंशन रहती है उसको साफ़ साफ़ करने की ज़रूरत, मतलब थोड़ा सा अगर वो कपड़ा नहीं रहता है ना तो जल्दी डस्ट दिखने लगता है। तो यहाँ पर मैं ये कपड़ा बिछा के और फिर ये फ्रूट्स वगैरह हैं ये सब मैं यहाँ पर रख।
तो फ्रेंड्स इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताना आप लोग। और यहाँ पे पूरा सेट हो चुका है। मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, good night.